हैलो फ्रेंड स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल पर और आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आप लोग के सिस्टम अगर लैप्टाप या फिर कम्प्यूटर सिस्टम में ब्लूटूट ड्राइवर इस्टॉल है कि नहीं कैसे पता कर सकते हैं वीडियो में कम्प्लीट इस्टम बताऊंगा तो वीडियो को कहीं भ rode skip मत करना और वीडियो पसंद आने पर लाइक करना दोस्तों वीडियो में कम्प्लीट बताऊंगा कि अगर Bluetooth driver इस्टॉल नहीं है तो कैसे हम लोग पता कर सकते हैं अगर इस्टॉल है भी तो हमारी यहां पे देख सकते हैं टासबार पट्टी पे सो नहीं हो रहा है Bluetooth driver यहां पे देख सकते हैं है इस टोल है कि नहीं पता भी कर सकते हैं और टाजबर पट्टी पे ब्लुटूट का ड्राइवर भी सो नहीं हो रहा है तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट सबसे पहले आपको स्टार्ट बटन पर आ जाना और यहां पर आपको कंट्रोल पैनल का ओप्शन दिख जाएगा तो इस पर क्लिक करना है कंट्रोल पैनल के ओप्शन पर और क्लिक कर देने के बाद यहां पर आपको एक ओप्शन ढूनना पड़ेगा जिसका नाम होता है डिवाइस मैनेजर तो आप लोग डिवाइस मैनेजर के ओप्शन पर ढू स्टॉल है परन्तु जो हमारी टास्वार पट्टी पे है वो सो नहीं हो रहा है यहां पर देख सकते हैं अगर आपके सिस्टम में स्टॉल नहीं है तो आप करना है मैं आप लोगों को बता sixth ड्राइवर को स्टॉल कैसे करना है हमारे में हमारे 시스ल है लेकिन टासबर पट्टी पे शो नहीं हो रहां दोस्तों देख सकते हैं यहाँ ड्राइवर है यहां से आप लेकिन टासब्र पट्टी पर शू नहीँ हो रहा है दोस्तों देख सकते हैं याहां से आप update भी कर सकते हैं Bluetooth ड्ॉर को update करना चाहिए तो यहां पर दोस्तों देख सकते हैं पहुत यह यहां पर असाणी स्टीन सी Bluetooth ड्राइवर है दुस्तों हमारी टासब्र पट्टी पे सो नहीं हो रहा है स्केलिया को करना क्या होगा हुगा आपको सिंपल सा इसमें आपको बुर्टूथ शेटिंस को डोना पड़ेगा यहां पर सर्च भार सकते हैं अफ़ अब लिखना आए यह बस तो चलिए अफो ल्धी सर्टिंस looks सर्च कर लेना है टासबर पट्टी पे Bluetooth आइकन सो हीं हो रहा तो यहाँ प्याsal Bluetooth सेटिंग सर्च कर लीजी तो यहाँ और देख सकते हैं Changing Bluetooth सेटिंग यहाँ पर लिखा हुआ है तो आपको इस पर किलिक कर देना होगा हुआBR चेंज ब्लूटूथ सेटिंग के ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने नया इंटरफेस नजराएगा तो चलिए हम इस पर क्लिक कर देता है और क्लिक कर देने के बाद दूस्तु यहाँ पर आपको आप्सन मिलेगा ब्लूटूथ सो नोटिफिकेशन एरिया तो यहाँ पर अभी टिक मार्क नहीं लगा हुआ है तो आपको टिक मार्क लगा लेना है और टिक मार्क जैसे लगाएंगे और यहाँ पर अप्लाई जैसे गे तो यहाँ से हमारा टास्बार पट्टी पर अगर नहीं सो हो रहा है तो आप फिर से यहां पर चेंज सेटिंग के उपर आके यहां पर अपलाई कर देंगे तो यहां पर बुलुटूथ का इकन जो है हमारी टासबार पट्टी पर सो होना चालू हो जाता है दोस्तों वीडियो में दोस्तों मैंने सभी जो इस्टेप था मैंने आपको बता दिया है कि बुलुटूथ अगर इस्टॉल है कि नहीं पता कैसे कर सकते हैं और बुलुटूथ जो टासबार पट्टी पर आ चुका है वह भी मैंने आपको बता दिया है तो वीडियो पसंद आने पर लाइक कीजीगा दोस्तों आपके सिस्टम में अगर बुलुटू ड्राइवर इस्टॉर नहीं है तो मुझे कमेंट करके जरूर बता दिना मैं दूसरा वीडियो बना दूँगा